असलाव अलेकुम दोस्तों वेल्कम तो न्यूव वीडियो फ्रम इशान गोट फार्म आप हमारे चैनल में सबसे पहले लाइक सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करें और देख सकते हैं जैसे हम हाइटेक इंटरमेक्टन जो इसकीन इंजेक्शन होता हाइटेक सबसे पहले ल लेगा दिया आप देखी सकते हैं और इसके बाद में बहुत ही बारिकी से शेयर करूंगा इंफॉर्मेशन जो आप तक जो भाई लोग के पास और हमारे बक्रेवाज लोग के बहुत फायदा देने वाला है आप देखी सकते हैं माशाला आप देखिएगा हाइटेक मैंने लिया इसमे बहुत ही बारिकी मैंने बताया बहुत ही डिटेल्स इंफॉर्मेशन देख शेक करकर के बहुत ही बारिकी मैंने बताया है अ कि बक्रे का सकीन यह जो मेल हमारा है आजान देखी सकते हैं पुरा डीटेल्स में मैंने चेक करकर के देखा है कहां का स्किन कहां पे लोच ज्यादा है पहले मैं बताऊंगा कि यह गाबिन बकरी या प्रेगनेंट फिमेल पे ना लगा है और देखिसकते हैं आप में चेक कर रहा हुँ कि कहां पे सही है लोच यह जान प City इसका कहा सही है यह जरहाम भी में या फिर मांस पे नहीं लगा सकते हैं अगर में या missing पे लगा तो प्रॉबलम कर सकता है वहीं पर लगते हैं कि साथ ही साथ जखम कर देगा एक दिन दो दिन बाद आपको समझ में आएगा कि जखम हो गया है इसलिए प्रॉपर स्कीन में लगना चाहिए दर असल यह अग्रेशिव अगर गोट है आपका बहुत ही जादा तो एक दो जन्स है अच्छे से पकड़वा ले और यह इंटरमेक्ट्रेन मतलब जो चमड़े का इंजेक्शन है आइटेक वह थोड़ा रिक्सकी है इसलिए अग गोस में लगा तो जखम कर देता है अगर अगर प्रॉपर वे में मारते हैं चमड़े में देते हैं तो फिर अच्छा काम करता है इसलिए आप अच्छे से पकड़ ले और यह एक्सपर्ट के जरिया ही दिलवाएं यह डॉक्टर या वेट कंसल्टेशन करके दिलवाएं और माशाला देखी सकते हैं आप हम दे दे चुके हैं इंटरमेक्टन हाइटेक और यह थोड़ा जलता है इसलिए बक्रा अराम से नहीं लेता थोड़ा तकलीफ होता है इससे देने से बहुत ही हाड़ इंजेक्शन है बी केरफुल असलाम अलेकम दोस्तों प्लेज सब्सक्राइब मैं चैनल लाइक द वीडियो